दोस्तों, आप लोग का स्वागत हमारे R B official seven में। आज हम लोग फिर से एक न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, जो Electronic Corporation of India E C I L की ओर से आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि a public sector enterprises under a department of atomic energy in invited online application 2023 के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। प्लीज़ जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो प्लीज़ Notification को चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। यहाँ पे apprenticeship एक्ट 1961 एक्ट के बेसिस पे आपका रिलीज किया गया। इसी प्रकार से name of trades, total number of vacancy और कैटेगरी वाइज आपका वैकेंसी डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका टेन कैटेगरी के ट्रेड्स के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया। यहाँ पे आपका देख सकते हैं ईएम के लिए आपका यहाँ पे 190 पोस्ट आउट किया गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका कोपा के लिए आपका यहाँ पे 40 पोस्ट आउट किया गया। वेल्डर के लिए आपका यहाँ पे 25 पोस्ट और पेंटर के लिए आपका 4 पोस्ट। इसी प्रकार से यहाँ पे आपका बम्पर भर्ती निकाला गया और फिटर के लिए आप देख सकते हैं कि 80 पोस्ट। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस ट्रेड से आप यहाँ पे आईटीआई किए हैं तो उसी के बेसिस पे आप यहाँ से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका यहाँ पे 484 आपका यहाँ पे रहने वाला 484 पोस्ट आपका रिलीज किया गया। इस प्रकार से यूआर कैंडिडेट के लिए और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, ओबीसी कैंडिडेट के लिए, एससी कैंडिडेट के लिए और एसटी कैंडिडेट के लिए आपका नंबर ऑफ वैकेंसी आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के अंडर आते हैं उसी के बेसिस पे यहाँ से आप चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका पे स्केल यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपका और यहाँ डिस्ट्रीब्यूट किया गया, स्टाइपेंड आपको दिया जाएगा पर मंथ। आपका यहाँ देख सकते हैं कि आपका यहाँ देख सकते हैं कि फिटर कैंडिडेट के आते हैं यहाँ तक आते हैं तो आपको यहाँ पे एट थाउजेंड फिफ्टी यहाँ रुपीज़ आपको यहाँ पे दिया जाएगा। प्लस यहाँ पे देख सकते हैं वेल्डर कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड आपको पर मंथ आपका स्टाइपेंड यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे एज लिमिट भी प्रोवाइड किया गया। यहाँ पे एज लिमिट में आपका 18 कंप्लीट हो जाना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक आपका यहाँ पे 18 कंप्लीट हो जाना चाहिए और मैक्सिमम आपका 25 ईयर यहाँ पे आपका यहाँ एज लिमिट मांगा गया। उसी प्रकार से यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड किया गया। S C S T candidate के हैं तो आपका यहाँ पे 5 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है और ओबीसी कैंडिडेट के हैं तो आपका 3 ईयर का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। इसी बेसिस पे यहाँ पे देख सकते हैं कि ओबीसी कैंडिडेट के लिए आपका 28 और यहाँ पे S C S T candidate के लिए आपका 30 एज लिमिट प्रोवाइड किया गया है। Apprenticeship पीरियड आपका 1 ईयर का आपका पीरियड रहने वाला है। यहाँ पे आपका नवंबर से आपका देख सकते हैं कि आपका काउंट होगा। इसी बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट करवा दिया जाएगा। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आईटीआई कैंडिडेट आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, एनसीवीटी सर्टिफिकेट आपका होना चाहिए, कोई भी ट्रेड से आप जो भी यहाँ पे आपका रिलीज किया गया उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे ट्रेड होना चाहिए, उसी बेसिस पे आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ मेथड ऑफ सिलेक्शन आपका कैंडिडेट का यहाँ पे आईटीआई मार्कशीट के बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला। यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका वेटेज रहने वाला, देख सकते हैं सेवेंटी परसेंट का वेटेज आपका यहाँ पे गवर्नमेंट आईटीआई स्टूडेंट के लिए आपका यहाँ पे वेटेज रहेगा और प्राइवेट कैंडिडेट के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि सेवेंटी परसेंट आपका या गवर्नमेंट आईटीआई कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका रिजर्व होने वाला है। उसी प्रकार से यहाँ पे आप थर्टी परसेंट यहाँ प्राइवेट आईटीआई कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आपका रहने वाला है। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट जिस जिस प्रकार से आपका एजुकेशन लिए है उसी बेसिस पे आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सोलह दस दो हज़ार तेईस से लेकर आपका इक्कीस दस दो हज़ार तेईस तक आपको कंडक्ट करवा जाएगा। उसी प्रकार से ईमेल ईमेल आपको कर दिया जाएगा, उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड करके आपको यहाँ अटैच करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है और उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला। वेन्यू डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप देख सकते हैं कि हैदराबाद ई में आपको जाना पड़ेगा, उसी बेसिस पे आपको या आपको मेल कर दिया जाएगा, उसी बेसिस पे आपको यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पे आपका टोटल आपका दिया गया है। आप यहाँ पे सिंपली यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू यहाँ दे सकते हैं apprenticeship dot G O V dot in में जाकर आप सिंपली चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या आप W W E C I L dot C O dot in में जाकर आप यहाँ से OFFICIAL WEBSITE में जाने के बाद आपको यहाँ पे करियर में आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा। करियर में आप देख सकते हैं करंट जॉब ओपनिंग में आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा। उस प्रकार से आप यहाँ से चेकआउट करके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में टोटल लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। आप सिंपली ऐसे डायरेक्टली आप ई सी I L की OFFICIAL WEBSITE पे करियर के ऑप्शन में आप जाकर डायरेक्टली आप सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए यहाँ पे पच्चीस नौ दो हज़ार तेईस और लास्ट डेट रहने वाला दस दस दो हज़ार तेईस। इससे पहले आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का सोलह दस दो हज़ार तेईस से लेकर इक्कीस दस दो हज़ार तेईस तक आपको कंडक्ट करवा दिया जाएगा। फिर आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग आपका इकतीस दस दो हज़ार तेईस तक आपको ज्वाइनिंग भी करवा दिया जाएगा। उसी प्रकार से आपका apprenticeship training will started form देख सकते हैं कि एक ग्यारह दो हज़ार तेईस तक आपको यहाँ पे आपका यहाँ स्टार्ट हो जाएगा आपका ट्रेनिंग। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो आप ई सी I L में आपको apprenticeship करनी हो तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपका दो हज़ार तेईस के लिए आपका बम्पर भर्ती निकाला गया है electronic Corporation Of India की ओर से। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और भी वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिएगा या कोई परेशानी होती है तो हमें कमेंट कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you.